आ गटना कटे छे गंगाने कीनारे फिला साधू मारा दोबीनी वच्चे धम्मा बेठा ठाकोर जी हिने मनमा येम थाई कि मैरो मारो साधू सहन करे छे और अलो वारे वारे अपमान करे धुके छे अवे मारा नी खेर न थी जोईलो वान वे बगवान तेयार थिया निकड़ू वा माटे आ बाजू साधू ये नकी कईड़ू कि त्रण वकत मने न उड़ाईवो अवे स्नान करे ने बारे निकड़ू अने जोईलो दोबी थुईको तो आपचे तुमडी हगी ने थाईवे ये नि तैयारी मां बगवान ने तैयारी माँ दोबी ये नि तैयारी माँ जेवा साधू महराज्सु नान करे ने बाएर निकड़gone वान उरो चोधी वार थुईको अन्ने ये पूरय-पूरिसरी नी तमाम शक्ति भेगी करी उनली एक मैरी पपली, तुम्बडी, वलो त्यांते एठो पड़ी गयो पगवान बराबर बचाओ माटे निकड़ाता और दाम माथी बारिक पाचा पसियासन माथी ब्यासी किया अले मुक्तों पुछो के प्रभुत में जेन पाचा के मुई आईवा बगवान के मारे पाचे जवानी जरूर नो रेकें बगवान के वे दो भी ये दो भी थेगिया पाचे मारे जवानी सु जरूर छे दो भी ये दो भी थेगिया वात एम च्वाला बग्त जेनो अग्नानी मानस केरेक अगनान दसामा केरेका एक बोली जाए तो सहन करता थोड़ू शिखिये भगवान ना भक्तनो आ लक्षन छे एवु नोतु के सुखदेवुजी महराज अवस्थानान यटलेनामा कोई बढ़ नोतु सकती सामर्थी नोती स्वामी लखे छे समर्थी के वी यती तो संबडो समर्थ पन ए सर्विसयो समर्थ सहे तेने सुखईये समर्थ पन ए सर्विसयो समर्थ सहे तेनु शूखईये आज तपाशोने आपनु एवा जिवा नथी के छईये आज तपाशोने आपनु एवा नथी के छईये व्यास्टी ना पुत्र सुक्देवजी महराच जन्मी और भाईगा छे व्यास्टी महराच बार भरष नी सुक्देवजी नी अवर्ष था व्यास्टी ने पोची शेकान थी त्यारे व्यास्टी ये पोताने सामरती द्वारा व्यास्ट भगवान नो अवतार के वाई जंगल मा जटलाव रुक्ष मा प्रविश्च करी अने व्यास चीए शुक्देव जी महाराज ने साध पैड़ो छे हे शूक, हे शूक, उबरे जा, उबरे जा आम शुक्देव जी महाराज ने अवाज कही रो छे मुने त्यारे सामे सुक्देव जी महाराज पैड़ एटला अज शामर्थ यवान जेटला उरुक्ष हता ये तमाम उरुक्षों मा रहे अने होकारो आए पो छे कि हे व्यास मुनी, हे व्यास भगवान तमे मुने बुली जाओ सामे चुवा बाईपो तमने सकेवा ये मागूचो दिवस्टेन दिवसे स्रहन सकती घटती जाई चे अकधा आपन ने माटे वह फायदा मन चे समझवाह जेवी चे तोडिक जवन्मा धिरजधारी ए तोडिक जवन्मा स्रहन सकती नुँ तारण करी जी आपनने प्राप्त थो prayer अबिमान जोन आवे, तो सहन सकती प्रापत थाए. तो सहन सकती मड़े. कोई मजूर मानस होई. एने उनों सेठ छे, एक कोई करवा सम्द कई जाए, तो एब दू सहन करी जाए. सा माठे एऊ माने छे. वे तो मारा सेठ कीवे, बोश केवाए. माट एमन किये मारे सहन करू पड़े बस ए रितेज आपने थोड़ी विचारधारा द्रड करवानी छे वे कई जय कई वान दोनी आपने भूल होई तो स्विकारी लेए आटलू जो आवडे तो वहला बक्त जन्नो जीवन जीवानो खुबानन दावे पगवानना भजनना मारगे पण आपने आगण भधी शक्ये निसकवान स्वाम्मी के छे आज तपाशो आपनू एना जीवा नथीके छेई आपना बद्दानी मोटी कम नसीबिये छे कि कोकना सारा सब्द केवा होई तो आपना बदाय मुंगा थे जईए कोकना का एक नबद्दू केवू होई तो आपने जीवावी जई खरू के ने आउज मोटे भागे थाए न बोलवानू बोलिये औने बोलवानू छोड़ी देए छिए तेरे आपने जीवादनों मोटो लाप गुमावी बेशिये छिए आन करू तुर सहन करू अन सू बोलू, सू नो बोलू एपन सिखू क्यारे कया समय केवू बोलू एपन एक कड़ाच महराजे लेया खाचनिक वर आगना करियो लेया बापू हाँ महराज तमे गामो गाम सस्थन करावा मटे जाओ तमारी आगना चे तो जाओ ते दरबारों महाराज ने के महाराज बने अलेयो येने एकला मोकलो छो महाराज एक भूली जाए येनी पूष्टी करवा माटे यादी आपप माटे समय कदाज भूली जाए कदाज मोडू थी जाए बिजुत्री जुका भूली जाए तो महाराज एक मालस ने आयरे मोकलो महा संहब दरैें । दो सांबलो', एक सांबलो गाम् जनो, रिनलगेम नडा समस्लाप, दो सांबलो खञवस, मतलि सांबलो गाम् जनो, बडनेवां काउसू ते हैं। भाप यह वात क किरी, कि पुर्वे एवा मोटा मोटा देती हो देती हो ताउ, राक्ष्ष रो viol T echo यहां मोटा खबर चे बदा के ना बापु तो सांबडो यहां मोटा मोटा देती है ता रिनाक्षन नाम नो देती है तियो और आखी पुर्थवी यह लाई और समुद्र मा जटो रियो पचि वारा बगवान प्रगधिया पुर्थवी ने बार काटी आ बदी वातो कृता था यहां मात्रो तो बदी वाई लो ते हैं बापो ले बन एतो किये के ए पुर्थवी ले ने वयोगियो ते उभो क्या थे लो कि अम जोन बदा यह बेठा ता मा अरजाने खबर ने परिशू बदा थी गई गई गां जोन बदा बदा यह बेठा आने वच्छिया मात्रो बदी पुर्थिले ने वयोगियो ते उभा क्या उभा क्या रिया अलु बोले शू अवे अब दिविया वात उचा बुद्धी मन समझाए अले अब बाप शिजदायवा माहराद नीपासे माहराद तमने सान अने सिना माते मुईकलो थो माहराज के जू थीयो और माहराज आ उठीयो माहराज के मातरहते पूष्टी के डिके बगाल के रो माराज मने मन माथ जी पूछिली सान WILLибा पूछाइ माहराज भूलतलि क्यारे बूलाए शू बूलाए ये पन remember your level थे अपने आपीड़। करवी दूर शुकदेव जी जडबर जी विपिशन जी अमरिश महराच आ बधानी वातों स्वामी के चे आ भगतनी रितो छे भगवान आ भगतनी रित केवी होवी जोई स्वामी के आ बधानु चित्र आमा आपेलू छे चित्रा आई पूछे पोतानी रित पर हरी और हरी दास्न करवी दूर पोतानू मननू जे मानेलू होई एनू त्याग करवो और भगवान ना भक्तनी जे रित छे इने ग्रहण करवी वेशे लेश लेवाई नहीं सावकार नरिष्ट नू सूख, बोली देखी, बोली देशी तो बहुत एमज करे, पन दाम हुकम नू रहे दूख, वो सरस्वामी द्रस्टान, निसकोला न समेटे द्रस्टान नो बंडार के वाए, एक एक वातमा केटला केटला द्रस्टान वादू स्वामी तो कि कोई कला कर मनानस वैं, मोटा सेठ उण रूप स्थया उप लेश बजवता वेश भुजवता वह राजा नो वेश भुजवता वह पन वेश भजवता राजा नो शूख हावे खरूवाँ, सूख ना का वें लुटा नूमे लोटा नो को एव दनाली सवारे जुना जमाना निवात तेला बदाए उला पभायाव आउता बो मुटा मुटा राजा नो वेश बजवे पन बिजे दिवसे सवारे एज बदाए पाचा पैसा मगवा निकड़ाओए स्वामी वात लखे वेश लेश लेवाय नहीं साहुकार नरेशनु सूख बोली दे शीतो बहु तेमज करे पन दाम हुकम नू रहे दूख ये बदूए मेडा पचिपन ये बदूए कईरा पचिपने दूख जाई नहीं ओटी अजीन अंगे सिहनु अन जम्बुक करे जम जोर निस्कुलानंद एह वात नो अंते नहीं आवे नोर अजीन अटले एनू चांबडू शीयाल चे एह सिहनु के पचिपन वागनू चर्म पेरी एनू आखु स्टेच्यू पेलू बनावी एनू पोश्च्यूम पेरी अन आटाम मारे अटले सिहिब नी जाई स्वामी ना बदाई केवान अद्रिस्टांतों नी पासल कारण मात रेटल चुवला भगत जनो स्वामी एम केवा मागे छे के भगवान ना भगत नी मातर उपर उपर थी जापड़े लूक बनाईवो हो याटनी भासामा कईए मातर वेश बनाईवो होई वेश बनावाती भगवाना भगत थवाए नई वेश बनावाती भगवाना भगत न थवाए भगवाना भगत थावू पड़े अंतर थी थावू पड़े, सबाव थी थावू पड़े, गुन थी थावू पड़े तो भगवान बगत आपड़े साचा भगवान बगतन्माना जिवन मा जिवी भगती होवी जोए जो वेराग्य होव जोए, जो धर्म होव जोए आतमाम ज्यारे जिवन मां आवे तेरे भगवन भगत खरा है सुख्दव जी मारा नो प्रसंग स्वामी आरी ते बुरणन के रोचे त्यार बड़ स्वामी नारद जीनी वाद करे छे वडी कहु रूशी नारद येक न कीजी जेने प्रतित प्रगटनी छेपकी जी आपे ग्णान दान जनने विवेक जी पाम्या भवपार अगनित येह थकी जी नारद नी वाद करे स्वामी नारद जी एक भगवान ना बोव मोटा भुक्त जेनी प्रतिती भगवान मा पाकी प्रगवान विशेवो भाव वड़ी आपे ग्णान दान जनने विवेक जी पाम्या भवपार अगनित येह थकी जी पूराणिक पातर छे नारद जी ने माटे समाजमा घणी वकत खुटी ब्रमणावो फेलाती होय किस नारद जी एटले शू के एक जीगे थी बीजी जीगे जै अने नारद नारद करता आग लगाडवी एनू नाम नारद जी बे मानसों ने बदावा अटले इनू नामके नारद जी ते गणा लोको याना परशब्द बनावी नाई को क्या नारद उरती करे छे एटले कि ब्यजरान बदावे छे नारद जी नूपमान छे येनू कारिय नथी येवा संजुगोव साथ येन केन प्रकारणे जे कही करेलू छे येमा बो उंडा उतरू नथी परण नारद जी नी मोटामा मोटी जो कोई खाशियत होई तो ये छे सतत विच्रन केरा करे पृत्वी लोकमा, स्वर्ग लोकमा अने नारद जी ने सामर्थी छे ये इतले कि जआ चाहे तिया जहि सके नरक लोक मा जे मार खावाने खाता होई ने टालवा बदे जीग ये जाहे इचाहते तो वेखुट लोकमा पन जाहे स्वामीनिक वात करे चे अगलित जीव उधारवा आनरे फरे स्वर्ग म्रुत्यू ने पाताल जीवोजीगनाशू त्याजर जयाई ततकाल जीवोगुशूद जीवातमावोँ जीवातमावो त्याट्या त्याजर फरी विचरण करी सरसुब्देशा पे and बधनु घ्लाण करी अ साधूनो मुख्या दर्म चे सादूनों मुख्या करतवी अचे कि ज्या मुमुक्षू होई तेने वात करवी अपने थोड़ा गड़ा मुमुक्षू है इस्टू त्यारे वाला बक्तजनो अपने संतो वात करता होई खरू के नी क्या रितमे उउस सेम्पडू कोई सादू दारूना अड़ामा जेन वातू केरी जो निया मुमुक्षू होई तो कदाच त्या जाये खरा पन मुमुक्षू जया होई त्या ज सादू गिनान नी वात करे ज्या जेवी पात्र त्या त्या तेवी वात आवात बो नक्की छे एम करता आविया नारद नारायन सर दिठा साम्ता सहस्त्र दस दक्ष प्रजापति ना कुवर नारद जी फरता फरता एक आतमा विना एक आतमा करताल मुखमा बगवान नाम शिर्मन नारायन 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 करता करता नाराजी एक वोकद नाराइन सर्वर ने किनारे पोईचा चे जो यू छे बहुत मुटी संख्याम मानसो नाराजी नजीक आएवा जोवा बदाय छेकों तपास के री ख्याल आएवो आर दज सजार दक्स प्रजापतिना दिक्राओ छे चायावानू कारण दक्सेने जवाबदारी स्वोपी छे आ स्थरुष्टीनी उत्पतिने विकास करवा माटे प्रगती करवा माटे संतत्ती औने जुन संख्या वदारवा माटे तपस चरिया माटे मुईकला छे दस सजार जेटला बदाय ने जुया अटले नारजी ने विचार आईवो क्या दस सजार दक्षना दिकरावो छे आ बदाने ससंगनी वाद करी उपदेशापी वेराग्यो प्रक्टावी अने जो साधू करदी जात केम थाई आओ संकल्प नारजी ने आईवो सो संकल्प थियो आप दह जार दक्षना दिकरावो आप बदाने जो उपदेशापो होई अने संसार असार करावी मुईको होई तो भाई आप बदा सुखी थाई जाए नारजी पतानो का म्या चालू किरू आपने उनुती करता गणियो करता जहां पहताउ ने भाई आप जफी मुटां तो ब्यड़ा होई तो ब्यठा ब्यठा झटा puff आपने ब्हाद यू काम काज करता होई पकाती सब्हभाट होोई फही है हिंजी फिर तो भाई आप अपनहे आप जोआ आप सुराकित्स अवाइ आपने जे उरुत्ती छे आपना जे विचारो छे तमाम अपने अमा देखाए नारजी ये दसे दस अजार दक्ष पुत्रों ने उपदेशापी और सुनसार असार करावी और येने मोकली दिदा पगवान बजवा माटे जंगल मा अकयाब अपने हरु लागे जे ने उत्पर्ति करेते स्विष्टी ना सर्जन माटे स्विष्टी ना विकास्टने माटे अने नारजी उप्योकेरो छे बगवान बजवान बजवान नी अ मोटम मोटी खासिय अच्छे साची वात अने सारी वात ज्या करवी घटे त्या करवी करवी अने करवी अब गवान ना सादूनों गुण छे अवश्य वात करवी माराज एक वकत एक गाम्मा पदा रेला एक हरी बगटे माराज ने कि तो माराज मारे गरे पदरामनी आऊ ने माराज के सारो आऊ शो माराज पदरामनी ये गया पेला हरी बगट आम कपड़ा मा आता पर सुनसार मांडे लो ने सांख्योग स्विकारे लो लगन करेला नही पतानु काम काज करे, खेतरवाडी जे काई वोईते बदू करे, औने भगवानु बजन करे, महाराज घरे पदाई रा, करमा एक जगियाए, एक खुडामा, एक कोई स्त्रीमालाज, कोई बेन, दणू दलता था, महाराज जोयू, बोईला नहीं काई, महाराज पचे, बार्ने कलीन पचे, किदू महाराज। तमें संख होगी, तमारी घरे कोई स्त्रीमालाज, दलता था, आवे अम धरं केम्रिय एकांतमा सहवास थाए महाराज के आबे बराबर नए आम महाराजे पेला रिभगत्न ऐदी दू एने जवु लागे एओ एने सारु लागे तो पून बले एने माठु लागे तो पून बले महाराजे कय दी दू महाराज अटली वात के रिपची महाराजे एक नियम बनाए वो महाराज के जो लगन करें ग्रहस्थास्रम्मा रेव और का पचे ग्रहस्थास्रम मनो जवो होई तो त्यागी थावू पट आरिते कोई संक्योग राखुँ नहीं आम महाराज जहरात करदी थी साचिवाद एक करवी पड़े आप नंती साचिवाद क्यों ता कि एक दुख लगाड़ी ने किये कि एक कडू लगाड़ी ने पण किये कोले कदाच खोटू लागतू होई तो अपन कदाच क्या एक केवु पड़े तो किये आव यसनी बदीवाद चलती होई तो केवु पड़े तो केवु पड़े आण आव यसनी बद आज कल नी नहीं हो पेल ले थी चाहिली आवे बदीवाद तो पेल ले थी महापूर स्वामी ने बद बेद वस पहला साम्ड़ी थी महापूर स्वामी बायावदर पदारेला अने देवकृष्ण जोशी ते नजी कईवा बेठा अटले स्वामी किदू कि तमारे बजर नू व्यसन छे जोशी कि हाँ स्वामी मारे बजर नू व्यसन छे महापूर स्वामी कि तमारे बजर नू व्यसन छे अक्सरदम मा तमे जई नी से को तो त मारे कैलास जावानो वारू आउशे आप भजर खाशो तो कैलास जावू परसे माटे विचार जो देवकृष्टन जोसी के कौना भजर नो खाव तो जो तुम जो अना भजर न खाव तो तमने भगवान ना धाव मा जवाव मडे आतली वाढ खेरी कि तो तम न्या भगवानु ध्याम मलशे अटलेज मातर वात थे तोला वर्ष पचेनों स्रमाई महापुरुस्वामी को विचरमा गयेला अने संतो बदाय बेठा था एमाया स्वामी ये वात करी कि भायावदर ना देवकर्ष्ण जोसी एने महाराज धम्मा तिडवा माटे आ अम्मा तिडव्स्वामी कारण कि देवकर्ष्ण जोसी कि महापुरुस्वामी ना पिताजीयता है साम्परदायिक अम्रीयादा प्रमाणे जोड़ी तो त्याही ये पताना सबंदी होयैisches Natalie डियेववत्न नो होयै कोई व्यवार नह विवार और स्वामी आट ली वात करी अ पिताने अउसान थाए धम्मा जाए और समाचार मड़े तो इने शनान करी वस्तरजी सनान करी और सूतक उतारवनों के विधी छे श्वामी सनान करी यह अग्णिवी वातमा थे वाला भुक्तिनों शिखवानी वाते छे के पेले थी कोई पन महापुरुचोय कोई पन संतोय क् साचि वात के वामा क्यारे पिछरट करी नथी और समझी और स्विकारवन माँ क्यारे पिछरट करी वातै जे कैए आपने खामी वह होई आपने जहरे समझाए त्याग करो बेदिवस्ति चानी पन वाते विन गईकाल जवात का स्विन भुगत वात करता था कि मारे विनो दुबाई मलाड थाईवा छे थोड़ी कड़ी चानी जे थोड़ी टेव हती पन गईकाल नी कथा साम्बडी औने चाने आ जिवन माटे मुईकी पड़ती अव्या मोडामा चा जाई ने चा मुईकी आने केवाई सिबिर नुपड वाला बगत जिन्वा कथा हो साम्बडी अने खास चेखू अपड़ामाजे खामी वो होई खोड़ी खोड़ी ने काड़ी है काड़वान वा अवसर छे नारजी ये साची वात करी 10,000 दक्ष पुत्रों ने साधू कही रहा एने बगवान बजवा माटे जंगल मा मुखली आई पा दक्ष ने खबर पेड़ी के नारजी ये पोँची गिया 10,000 ने साधू कर दी दा दक्ष नेम तो के मारू काम बदू अधूरूर यू ते फरी पाचा बिजा जार संतानन उत्पन कही रहा आतम नेम थाई का आब भुदू थाई के वी रितना बना बदी ठाकूजी नी जे रचनावो छे चे प्रकूतिनू सर्जन ब्रह्मानी सर्जन जे चे सर्जन माटली शक्ती चे संकल्पे करीने पुत्र प्राप्तेने पुत्रनी उत्पतियों हती एक जार दिक्रावोने फरी पाचो जिन्मा आई पो ते एक जार वडी पाचा तपशिय करवा माटे गया अने नारजीये पाछा जोया पाछा नारजीये पाछ उप्देशाइपो एला भला मणा तमारा हाई थजार बायो और तमारी जिमज संशार में पड़वां मटे निकलाता पन मेने साची वाद के रिए और बदाने साची वाद समझाए गए तमाराज मोटा बायो हाई ठजार बदाए पगवान बजवा मते निगड़ी गया और तम बदाए हुआ बुदू ले मिंडा छो मेडी मंदीर शायबी ने गज तुरंग शुतवाम मुक्त कहे मरने समे कोवन आवत काम मेडी मंदीर शायबी गज तुरंग शुत वाम मोटी मोटी मेडीवो होई अविलीवो होई गम्येटली सायबी होई हाथी गोड़ा दिक्रा दिक्री जे वोईते वाम स्त्री होई जेटलू होई एटलू बदूई नारजजी के मरुवाने समय आमा ती कोई साथे आवे खरू तम बदे तो क्यो आवे खरू तम ये तो ना पड़ो गोला बदे ना पैड़ी ती बदे ना पैड़ी के ना बब जी उतो कहे साथे नू आवे नारजजी के काई साथे नू आवे तो ये ना माट्या प्रियास्य ना माटे